नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Target Study IQ पर। दोस्तों, केवल और केवल आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि मेरे कमेंट सेक्शन में इतने ज़्यादा कमेंट आ रखे थे कि IB ACIO exam में WORLD HISTORY कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, कौन-कौन से टॉपिक पढ़ें, तो इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है। हालांकि पूरा दिन मैं बहुत ज़्यादा बिजी था, लेकिन मैंने सोचा ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोग मुझसे जुड़े हुए हैं तो मैं उसमें वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये मेहनत, मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करिएगा। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ACIO का जो आईबी का एग्जाम इस बार हो रहा है उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जीके जीएस वाला पोर्शन कहाँ से तैयार करें, और जीके जीएस में भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई है कि WORLD HISTORY कहाँ से पढ़ी जाए, क्योंकि ये चीज़ खबर अब सब तक पहुंच चुकी है कि आईबी वाले एग्जाम में सारा कुछ तो एसएससी के जैसा है, लेकिन WORLD HISTORY थोड़ा सा डिफिकल्ट है। WORLD HISTORY वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, WORLD HISTORY कहाँ से पढ़ना है, अब सारे लोग का फोकस है WORLD HISTORY पे फोकस करना, ठीक है। लेकिन WORLD HISTORY पढ़ने से पहले थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। बिल्कुल ऐसा नहीं कि दूसरों से सुना और बिल्कुल आपने पढ़ना शुरू कर दिया। समझने की बात यह है कि WORLD HISTORY तो आपको तब पढ़ना है, पहले ये एनालिसिस देखते हैं हम लोग। देखिए, अभी तक क्या हो रहा था, 2010, 12, 14 और 13 के जो पेपर हुए हैं उसमें जो 100 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे थे उनमें लगभग 50 से 55 क्वेश्चन जीके के पूछे गए थे, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, उस 50 से 55 क्वेश्चन में 25 से 30 क्वेश्चन लगभग WORLD HISTORY से आपके पूछे गए थे, 25 से 30 क्वेश्चन, यानी कि अच्छा खासा पोर्शन कंट्रीब्यूट कर रहे थे। अगर उस समय आप ये वाला पोर्शन जो 25 से 30 क्वेश्चन है ये छोड़ के जा रहे थे तो आपकी कट ऑफ किसी कीमत पर नहीं निकलनी थी। लेकिन अब सारी चीजें चेंज चुकी हैं दोस्त, 2017 का पैटर्न बिल्कुल चेंज है। अब जो है, अब जो 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उसमें देखिए 100 क्वेश्चन में जीके के क्वेश्चन फिक्स है इस बार। देखिए 25 क्वेश्चन, अभी तक क्या था 50 से 55 क्वेश्चन, अब केवल 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अभी तक 20 से 25 क्वेश्चन अगर WORLD HISTORY के पूछे जा रहे थे तो आप खुद से आइडिया लगाइए कि 25 में से कितने क्वेश्चन WORLD HISTORY से पूछे जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा तो 8 से 10 क्वेश्चन, केवल 8 से 10 क्वेश्चन WORLD HISTORY से पूछे जाएंगे। तो आप खुद से दिमाग लगाइए, क्या ये होशियारी होगी कि WORLD HISTORY पे ज़्यादा टाइम वेस्ट किया जाए? हाँ ठीक है, अगर आप फिर भी WORLD HISTORY पढ़ना चाहते हैं तो भी मैंने आपके लिए एक एनालिसिस ला के रखी है जिसमें आपको बहुत ही कम पढ़ाई करके बिल्कुल, अ, फोकस्ड स्टडी करके पूरी WORLD HISTORY आप कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए वो स्टडी क्या है वो मैं आपको बताता हूं अभी। देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, 2010 का पेपर लेके उसकी पूरे एक एक क्वेश्चन की एनालिसिस की कि WORLD HISTORY में क्वेश्चन कहां कहां से पूछे जा रहे हैं। 2010 का पेपर सॉल्व किया, उसके बाद में 2012 का जो पेपर है उसकी भी पूरे पेपर की एनालिसिस करी, ये 2012 का पेपर है। उसके बाद में मैंने 2013 वाला जो पेपर था उसकी पूरे पेपर की एनालिसिस करी।
और उसके बाद में 2014 वाला जो पेपर था उस पूरे पेपर की भी मैंने एनालिसिस करी और पूरे चारों पेपरों की एनालिसिस करने पे ये बात मुझे पता चली कि IB ACIO exam में एक फिक्स पैटर्न है WORLD HISTORY पूछने का और उस पैटर्न पे ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन तो और भी पूछे जा रहे हैं, लेकिन जो कॉमन क्वेश्चन, कॉमन पैटर्न मिले हैं वो उन्हीं पैटर्न पे बार-बार क्वेश्चन पूछ रहा है। तो अगर हम लोग सेलेक्टिव उन्हीं पैटर्न्स को पढ़ लें तो आप विश्वास मानिए कि आपके जो इस बार 10 क्वेश्चन WORLD HISTORY के आने हैं, 10 में से 6 या 7 क्वेश्चन आपके बिल्कुल डेफिनेटली सही हो जाने हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कौन-कौन से वो ऐसे टॉपिक हैं जो आपको पढ़ने हैं। तो देखिए, WORLD HISTORY के जो 8 से 10 प्रश्न इस बार आएँगे वो वाले टॉपिक 10 से 6 लगभग सही हो जाएँगे अगर आप ये पढ़ लेंगे, और 10 से 6 अगर आपके सही हो गए तो मुझे लगता है आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है ये वाला पोर्शन। ठीक, और ये रहे वो टॉपिक। टॉपिक बताने से पहले मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ, बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ कि ये मेरा प्रेडिक्शन नहीं है। ये जो टॉपिक मैं बता रहा हूँ ये मैं प्रेडिक्ट नहीं कर रहा हूँ कि ये आ सकते हैं। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि पिछले चारों सालों के पेपर से जो टॉपिक निकल कर आए हैं उस पर मैंने ये वीडियो बनाया है। मैं अपनी प्रेडिक्शन बताऊँगा, उस पर अलग सी वीडियो बताऊँगा। आपको बिल्कुल भी गुमराह करने वाला काम यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि आपसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए कोई भी नहीं है। तो देखिए, ये जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहला टॉपिक है अमेरिकन इंडिपेंडेंस। कब अमेरिका को इंडिपेंडेंस मिली या America, United state of America का फॉर्मेशन कैसे हुआ, किसने इसको बनाया, किसने खोज करी, इससे रिलेटेड जो भी बेसिक क्वेश्चन होते हैं वो सारे पढ़ लीजिए, काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए। चाइनीज रेवोल्यू-, चाइनीज एस्टैब्लिशमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे भी क्वेश्चन पढ़ लीजिए। चाइनीज एस्टैब्लिशमेंट पे भी काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं। हिरोशिमा और नागासाकी पे जो यूएस ने बम गिराए थे वो कब गिराए थे, और हिरोशिमा और नागासाकी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आप इसको गूगल करके बताएँ। इसको मैं अभी बताऊँगा तरीका इसका पढ़ने का, पहले आप टॉपिक को समझिए। तो हिरोशिमा और नागासाकी से रिलेटेड आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बता दूँ, हर पेपर में 2 से 3 क्वेश्चन यूरोपियन कंट्रीज में, ठीक है। यूरोपियन हिस्ट्री आपको थोड़ी सी पढ़ के जानी है, यूरोपियन कंट्रीज में आप लोगों को देख कर जाना है, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है। उसके बाद में जापान के बारे में, जापान का इस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ, उस पर बम कैसे गिराए गए और उसका न्यूक्लियर, अ, ऑपरेशंस कैसे हुए, और जापान के अंदर और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं वो सारी चीज़ें आपको देखकर जानी है, ठीक है। ये टॉपिक कवर हो गया। उसके बाद में ये टॉपिक वर्ल्ड वार वन के बारे में पूरी बात, कौन-कौन से देश इसमें थे, कब हुआ, कब शुरू हुआ, कब खत्म हुआ, ये जितने भी बाहर बाहर से ऊपरी ऊपरी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे पढ़ने हैं। वर्ल्ड वार टू के बारे में आपको पूरा पढ़ना है, ठीक है। रशियन रेवोल्यूशन यानी कि रूसी क्रांति जरूर पढ़ के जाइएगा। उसके बाद में फ्रेंच रेवोल्यूशन आपको पढ़ के जानी है, फ्रेंच रेवोल्यूशन से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये वही वही टॉपिक हैं जो अभी तक आ चुके हैं, इसमें एक भी प्रेडिक्शन नहीं है मेरा।
चाइनीज़ रेवोल्यूशन को ध्यान से पढ़ के जाना है। चाइनीज़ रेवोल्यूशन पे काफ़ी क्वेश्चन है और एडोल्फ हिटलर से आपको क्वेश्चन पूछे जाने हैं, जैसे एडोल्फ हिटलर कहाँ का था, इसका और दूसरा नाम क्या था, जैसे फ्यूरर इसका नाम है, दूसरा दूसरा नाम क्या था, कौन सी बुक इसने लिखी थी और इसको किस चीज़ से प्रेरित था, इसका गुरु कौन था, ये सारी चीज़ें हिटलर से रिलेटेड आपको पढ़ के जानी है। और बिल्कुल ये पेट बिल्कुल सेट रिपीटेड पैटर्न है, इन पे क्वेश्चन आने ही हैं डेफिनेटली। सिल्क रोड के बारे में आपको पढ़ना, पढ़ के जाना है और पुर्तगाल का जो हिस्ट्री है वो आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। ये तो रहे टॉपिक जो आपको पढ़कर जाने हैं, बिल्कुल फिक्स, इससे बाहर पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो टाइम वेस्ट होगा। आठ से दस क्वेश्चन जो आएंगे उसके लिए इतना मैटर सफिशिएंट है। बाकी बचे हुए टाइम में आपको क्या पढ़ना है वो मैं आपको बताऊंगा। अब देखो एक ज़रूरी बात, ज़रूरी बात ये कि ये जो टॉपिक मैंने अभी बताए हैं इनको आप पढ़ेंगे कहाँ से। देखिए पढ़ने के लिए इसकी ज़्यादा, मुझे जहाँ तक पता है WORLD HISTORY की आप लोगों के पास कोई बुक ऐसे नहीं होती है, ठीक है। और मार्केट से भी बुक खरीदेंगे तो उसमें बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए जो जो टॉपिक मैंने बताए हैं इसको आप यूट्यूब पे सर्च करिए, मैंने भी सर्च करके देखा था। और हर एक टॉपिक को जैसे आप, जैसे आप यहाँ पर लिखा है रूसी क्रांति, तो रशियन रेवोल्यूशन नाम से सर्च करिएगा, आपको बहुत से वीडियो मिल जाएंगे। मैंने भी काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो देखे, लेकिन मैं उन चैनलों का नाम नहीं ले सकता अपने चैनल पे क्योंकि वो एक तरीके से उनको प्रमोट करना हो जाएगा। तो आप वो यूट्यूब पे खुद से सर्च कर लीजिएगा। जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन है, आप डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च करिएगा फ्रेंच रेवोल्यूशन, डायरेक्ट वीडियो आ जाएगा। एक वीडियो देखिए, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। इसी तरीके से आप डालिए चाइनीज़ रेवोल्यूशन, चाइनीज़ रेवोल्यूशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो वीडियो सारे आ जाएंगे, उन्हीं में से वीडियो को आप देख लीजिएगा, बस एक ही वीडियो से आपका सारा मैटर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आप टॉपिक समझ गए, टॉपिक में कहाँ कहाँ से पढ़ना है ये भी समझ गए। लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट आप लोगों से रहेगी कि आप लोगों को ज़्यादा फोकस कहाँ करना है, मैं वो एरिया आपको बताता हूँ जहाँ पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। देखिए ज़्यादा फोकस आपको आठ से दस क्वेश्चन मैंने बताया WORLD HISTORY से आएंगे, ठीक है। WORLD HISTORY वाला पोर्शन नहीं भी पढ़ के जाते हैं तो भी मुझे लगता है कि कोई खास नुकसान आपका नहीं होगा, क्योंकि पच्चीस क्वेश्चन में से दस क्वेश्चन अगर हटा दे, बचे पंद्रह क्वेश्चन, वो पंद्रह क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, साइंस, बायोलॉजी और करंट। बाकी के पंद्रह क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। और अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो मुझे भी अच्छे से मालूम है आपको ये सारे टॉपिक अच्छे से तैयार होंगे, और WORLD HISTORY अगर शुरुआत भी करेंगे तो वो किसी काम नहीं आनी है, और अगर आप पढ़ भी लेते हैं तो वो आईबी के अलावा किसी और एग्जाम में काम भी नहीं आएगा। तो एक तरीके से टाइम और एनर्जी दोनों का वेस्टेज है। आप ये टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार करिए और जो WORLD HISTORY है उसमें जो जो मैंने टॉपिक बताए बस उतना उतना यूट्यूब से पढ़ लीजिए, कोई बुक खरीदने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो ये था अभी तक। एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, इस पे मैंने अभी हिस्ट्री के जो चारों पेपर जो मैंने अभी बताए थे आप लोगों को, ये वाले चारों पेपर, ये जो पेपर मैंने आपको बताया चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह, तो इनकी मैंने जब एनालिसिस करी है तो सारे सब्जेक्ट की एनालिसिस कर डाली। तो इस पे क्या है कि WORLD HISTORY तो मैंने आपको बता दी, हिस्ट्री के क्वेश्चन कौन-कौन से बार-बार पूछे गए, ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, सारे सब्जेक्ट के मैंने एनालिसिस करके बना लिया है। लेकिन ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से मैंने उस चीज़ को यहाँ पर नहीं बताया है। इसके तुरंत बाद मैं एक दूसरा वीडियो भी अपलोड करूँगा जिसमें मैं इन सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करूँगा और बिल्कुल वही सिलेक्टेड टॉपिक आपको पढ़ के जाने हैं, आप बिल्कुल गारंटीड क्वेश्चन करके आएंगे। तो आप इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो बना होता है, सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन बटन के बगल में एक बेल आइकन बना होता है, उस बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा अगर आपने बेल आइकन क्लिक कर रखा होगा तो आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा, अदरवाइज आपके पास में नोटिफिकेशन नहीं आएगा और वीडियो आपसे मिस हो जाएगा। तो आप मेरे वीडियो को बेल आइकन पे क्लिक करके नोटिफाई भी कर लीजिए, जिससे कि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूं आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा वो, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, टाइम ना होने की वजह से फिर भी मैंने ये वीडियो बनाया आप लोगों की रिक्वेस्ट है, तो आप लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा। बस मैं एक ही रिक्वेस्ट आप लोगों से करता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सोशल प्लेटफॉर्म पे डालिए, व्हाट्सएप पे शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा, सो that मैं और भी मोटिवेट हो सकूँ आगे की वीडियो बनाने के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप देख रहे हैं Target Study IQ channel. आपका दिन शुभ हो।